मंच पर बैठे हुए मेरे साथियों, यहाँ पर उपस्थित मेरे मीडिया के दोस्तों और कांग्रेस पार्टी के नेतागण, मैं मुझे आने में देरी हो गई, इसीलिए मैं क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि बहुत जगह, दो तीन जगह छोटी-छोटी ग्रुप मीटिंग भी हमने कर ली और उसके बाद में जो हमारे शेड्यूल ट्राइब के कैंडिडेट इगतपुरी, उस एरिया में हम गए थे तो थोड़ा लेट हुआ, इसलिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। लेकिन अब ये महाराष्ट्र के चुनाव में बहुत सी बातें चल रही है और सारे हिंदुस्तान के बड़े-बड़े लीडर्स यहाँ पर आए हैं, यहाँ तक कि प्राइम मिनिस्टर से लेके होम मिनिस्टर से लेके सभी जितने भी बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं इस चुनाव में लगे हैं। इसके अलावा भी उनके जितने भी चीफ मिनिस्टर्स हैं वो भी इस चुनाव में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। मुझे लगता है मेरे को भी एक तिरपन साल का अनुभव है, मैं कई चुनाव लड़ा हूं और सभी इलेक्शन मैं जीता, सिर्फ एक इलेक्शन मेरे जीवन में हारा। मैं तेरह इलेक्शन में से एक इलेक्शन नाइनटीन में हारा, फिर उसके बाद फिर मैं राज्यसभा मेंबर और अब अपोजिशन लीडर हूं। लेकिन मैं कभी ऐसा नहीं देखा जो स्टेट के स्टेट के चुनाव में हर असेंबली सेगमेंट में फिरना, प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ये मैं कभी नहीं देखा। ये पहली बार है कि इतना मोदी जी ने इंटरेस्ट लेकर घूम रहे हैं। ये ज्यादातर स्टेट में स्टेट लीडर्स को छोड़ा जाता था और कभी एक दो मीटिंग, बड़े मीटिंग करके प्राइम मिनिस्टर चले जाते थे, लेकिन यहाँ तो घर घर फिर रहे हैं और खासकर कांग्रेस को तो उनको गालियां देने की आदत है, गालियां दे रहे हैं, लेकिन अपने विचार से अगर हमको गालियां दिए परवाह नहीं, भाई हमारी विचारधारा ये है, हमने ये किया है और आप जो गलत कर रहे हैं इसीलिए आप सुधार लो या आप इतनी गलती की है तो बात और है। हमेशा वो मुद्दों पे बात नहीं करते, सिर्फ जैसे ट्रेड यूनियन लीडर्स मजदूरों के लिए लड़ते हैं, बात करते हैं, और नेचुरली वहाँ बहुत ग्रुप्स होते हैं। मैं भी ट्रेड यूनियन का एक लीडर था एमएलए बनने से पहले, स्टूडेंट यूनियन का भी लीडर था। तो बहुत मैं अपने पैरों पे खड़ा होके बहुत सी इंस्टीट्यूशंस में मैं लगा था, लेकिन हमने किसी नीचे उतर के बात नहीं करे। और आज मोदी जी सिर्फ गांधी फैमिली को गालियां देते, गांधी फैमिली को और ये महाराष्ट्र के इलेक्शन को, छत्तीसगढ़ के इलेक्शन, सॉरी झारखंड के इलेक्शन को क्या संबंध है? आप तो पार्लियामेंट इलेक्शन में गांधी फैमिली के बारे में खूब बोले, ठीक है, शायद राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे या गठबंधन सरकार आएगी, ये समझकर आप अपने जो भी बोलना था खूब बोल दिए।
लेकिन अभी भी क्या महाराष्ट्र में राहुल गांधी चीफ मिनिस्टर बनने वाले हैं? क्या आप चीफ मिनिस्टर बनने हैं? नहीं। तो यहाँ अपने काम का बात करो। महाराष्ट्र में पुणे को क्या देने वाले हैं? महाराष्ट्र के राज्य में किसानों को क्या देने वाले हैं? महाराष्ट्र राज्य में युवाओं को क्या देने वाले हैं? और महाराष्ट्र राज्य में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में जो आज कीमतें बढ़ रहे हैं, कल के पेपर में आप देखिए, 45 महीने में, सॉरी 14 महीने में पहली बार इतना महंगाई बढ़ा है, शायद आप सब लोग देखे होंगे। उसके ऊपर ध्यान नहीं देते और एम्प्लॉयमेंट के ऊपर ध्यान नहीं उनका, इन्वेस्टमेंट के ऊपर ध्यान नहीं है। महाराष्ट्र में जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आ रहे हैं वो अपने लिए ले जा रहे हैं। मैं ये नहीं बोलता कि गुजरात को आप मत दो, भाई आपको जितना मिलना है आप ले लो, लेकिन जैसा बॉम्बे जैसा सिटी जो इंटरनेशनली फेमस है, इन्वेस्टमेंट के लिए सब लोग इच्छुक है कि बॉम्बे जैसे, बेंगलुरु जैसे, चेन्नई जैसे, कलकत्ता जैसे, वो लोग चाहते हैं कहाँ इन्वेस्ट करना। लेकिन आप कहीं फॉरेन जाते हैं, अगर कोई इन्वेस्ट बेंगलुरु में करना चाहता है तो भी उसकी बात नहीं करते। बॉम्बे में अगर कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो आप बात नहीं करते। बेंगलोर में कोई आ रहा है आप बात नहीं करते। पुणे में कुछ आ रहा है बात नहीं करते। सिर्फ आप बात करते हैं अपने लिए और उनको जहां होना वही करते हैं। यहां तक भी कि ये छोटी बात है, मैं नहीं बोलना चाहिए। जब वल्लभ भाई पटेल क्रिकेट स्टेडियम बना, स्टेडियम बना तो फिर उन्होंने अलग-अलग कर दिया। वल्लभ भाई पटेल को अलग कर दिया, फिर मोदी को अलग कर लिया। अब क्रिकेट स्टेडियम को भी अपना नाम लगा लिया। लगा लिया नहीं? मुझे जरा बताइए आप, बताए, ठीक है। तो ऐसी चीजें, और बाकी के वक्त तो ये बोलते थे, देखिए हर जगह नेहरू का नाम है, हर जगह इंदिरा गांधी का नाम है, हर जगह राजीव गांधी का नाम है। ठीक है भाई, उस वक्त रखने वाले तो रखे, लेकिन आप जिंदा है, जीवित रहने के बावजूद भी अपने नाम से आप ऐसे स्टेडियम के नाम बदल कर रख लेते हो। ठीक है, लेकिन उस वक्त, उसी वक्त आप ये नहीं बोलना कि कांग्रेस वाले ये रखे, ये रखे, ये रखे। आप मत गिनिए, आप जो कर रहे वो ठीक है, तो पहले के लोग जो किए वो भी ठीक है, समझना चाहिए। खैर वो तो हो गया। मैं ये जो असल मुद्दे छोड़ के वो जो आज यहाँ पर बात करते फिर रहे और यहाँ किसानों की बात नहीं हो रही। मैं गया था विदर्भा में और मराठवाड़ा में और इधर आज नासिक के तरफ, वहां पर भी त्र्यंबक, इगतपुरी, सबका कहना यह है कि सोयाबीन के रेट बढ़ाओ, कपास खरीदने की व्यवस्था करो, प्याज के लिए खरीदने के लिए आप व्यवस्था कीजिए, और ये सब एमएसपी केंद्र निर्धारित करता है। इसकी खरीदी के लिए किसानों को मदद करने के लिए आपने क्या किया, ये कहो। वो सब छोड़ते हैं, कर्नाटक में करप्शन चला। अरे तुम्हारे पास तो करप्शन के ऊपर ही गवर्नमेंट ठहरी है। मराठी में कुछ बोलते हैं ना आप, कुछ बोलते हैं क्या? पन्नास खोके सब कुछ ओके। ये मैं नहीं बोलता, आप ही लोग लिखे सो मैं पढ़ा पढ़ता हूं और लोग भी बोलते हैं। तब तुमने इतने खोखे दे के सब चीज ओके कर लिए, तुमको क्या हक है जो दूसरों पे करप्शन चार्जेस लगा रहे? तेलंगाना में ऐसा हुआ, कर्नाटक में वैसा हुआ। अरे भाई, आपके नाक के नीचे ये सब चल रहा है। करप्ट गवर्नमेंट भी है और एमएलए को खरीद के और उनको लालच दे के तुमने सरकार बनाई, और ऊपर से मैं बहुत, मेरी गवर्नमेंट बहुत स्वच्छ है, मैं बहुत नेक आदमी है। अगर नेक आदमी है तो क्या आप ऐसे सरकार को मदद करते हैं?
और कौन आते हैं उनमें सबको लेते हैं। हमारे पास जिनके ऊपर तुम दब्बा लगा के करप्ट है समझ के ईडी का, उसके ऊपर ईडी, सीबीआई, सीबीसी, इसका डर उनको बताते हैं। वो पाप बेचारे हमको अंदर डालते हैं। क्या है, मेरे को बहुत से लोग आके बोले, उनका नाम मैं एक्सपोज करना ठीक नहीं रहता, क्योंकि कहीं अपने अंदाज से बोलते या कोई लोग डर के बोलते साहब ऐसा हुआ ऐसा, इसलिए मुझे जाना। तो आप उनको अंदर लेते हैं, राज्यसभा मेंबर्स करते हैं। कितने राज्यसभा मेंबर कांग्रेस के बन गए वहां? क्यों भाई? कौन से नीति पे, कौन से आइडियोलॉजी पे आपने बोला किया? कुछ नहीं। सरकार ठिकाना है इसीलिए वो कर रहे हैं और उसको नैतिक बल का आधार ले रहे हैं। नैतिक बल क्या है भाई? तुम तो लुटेरों को सपोर्ट कर रहे हैं, यहां से भाग गए सो लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, कई के लिए, अपने लिए, अपनी सरकार को रखने के लिए। तो ये देखिए, जब बाजू का घर जलता है, उसकी आंच उसके बाजू में जो घर रहता है उसको भी लगता है। ऐसा आप जितने लोगों को करप्ट बोला, जेल में डाला या डराया, धमकाया, उन सब लोग तुम्हारे जेब में आ गए, अब तुम्हारे झोली में है। और ऊपर से बड़ी बात करते हैं। और मैं ये आपको कहना चाहता हूं, किसानों के लिए और यहाँ महाराष्ट्र के लिए तो मैं हमारे महाआघाड़ी के लोग, नेता लोग पांच सूत्री कार्यक्रम दिए हैं, वो आप सबको मालूम है। फिर मैं दोहरा के आपका समय बर्बाद नहीं करना चाहता कि लेकिन हमने ये जो मैं बोला प्याज के लिए हम कमेटी बनाकर उसके क्या भाव क्या दर पे देना ये भी करेंगे। और सोयाबीन के लिए हम जो ये लोग एमएसपी का रेट नहीं दे रहे हैं, हम एमएसपी का रेट देंगे।
और उससे भी बढ़कर बोनस देंगे। हमारी, हमारा इरादा है सात हजार रुपए तक सोयाबीन का रेट पर कुंटल ही होता है अभी, तो सोयाबीन का हम फिक्स करेंगे और जो डिफरेंस है एमएसपी का वो भर के सात हजार तक देने का हमारा निर्धार है। और दूसरा तो कॉटन का मैंने बोला, और जो दूसरे चीजें हैं हमारे, उन्हों जो गलतियां उन्होंने की कि कहाँ पर शिवाजी महाराज का पुतला गड़बड़ में, रायगढ़ में, सिंधुदुर्ग में बिठाया। जल्दी जल्दी करना चाहते हो, जहाँ जल्दी करना चाहते हैं वहाँ सब ऐसा ही होता है। शिवाजी महाराज का पुतला गिर गया, अयोध्या टपक रहा है पानी से, आपको मालूम होगा, लिखा है, फिर वहां भी उनकी हाथ लगी, वो भी टपक रहा है। सप्तऋषि उज्जैन में सात मूर्तियां बिठा दिए, वो हवे में उड़ गए। और पार्लियामेंट के लिए उन्होंने किसको नहीं बुलाया, मुर्मा को भी नहीं बुलाया, और उस वक्त कोविंद जी को भी नहीं बुलाया, खुद ही सब करने गए। अब वो पार्लियामेंट भी टपक रहा है। से हर चीज, और उनके पास मोरबा क्या एक बहुत बड़ी पुल जो झूले की थी वो भी गिरी, और बुलेट ट्रेन जो अहमदाबाद से बॉम्बे को तीन साल में आने वाली थी, अब ग्यारह साल हो गए, अब फिर एक पुल गिरा, अब कब बनता मालूम नहीं। यानी ऐसे झूठ, हम मगर ये बात बोले तो लोग कितने बार बोलते बोले, ये तो हकीकत है। अब दो करोड़ नौकरियां का हकीकत नहीं है, आपने बोला नहीं झूठ, पंद्रह लाख रुपए का आपने झूठ नहीं बोला, एमएसपी का आपने झूठ नहीं बोला। हम तो जो वायदे किए थे, नरेगा का वायदा किए हम निभाए, फूड सिक्योरिटी का वायदा किया हम निभाए, और हेल्थ मिशन का वायदा किए हमने निभाया। जो हमने कहा वो सब हम निभाते आए। लेकिन आप जो कुछ कहा, नोटबंदी करने से करप्शन बंद होता, नोटबंदी करने से टेररिस्ट एक्टिविटीज बंद, नोटबंदी करने से और एक दो चार बातें बोले थे, वो करप्शन का एक और नक्सलिज्म खत्म। अरे मैं पूछता हूं साहब, इतने झूठ क्यों बोलते हैं आप? और ये सब झूठ है। और बाद में आके हमारे शाह साहब बोलते हैं ये तो जुमले हैं, चुनाव में बोलते हैं, इतने बड़े जुमले। तो ऐसे झूठ बोल बोल कर वो हुकूमत में आए हैं और इससे देश की भलाई होने वाले नहीं है और डेवलपमेंट भी होने वाला नहीं है। और हर जगह अमित शाह बोलते हैं, कांग्रेस हमेशा झूठ बोलती है। कांग्रेस 300 क्या 370 को पुनः लाना चाहती। कौन बोले भाई, कब बोले? ऐसी चीजें आप बोलते हो जो अब ऑलरेडी पार्लियामेंट में पास हुआ है, हो गया है, फिर उसको दोबारा क्यों छेड़ रहे आप? इसका मतलब you want to keep it alive such issues to divide the people. जाके बोलो ना वहां का जम्मू कश्मीर में, वहां तो इलेक्शन हो गया। ऐसी चीजें बहुत बोलने से और कैसे कैसे स्लोगन वो बांट रहे हैं। एक बोलते हैं, कोई एक आ, उनका नेता बोलता है बटेंगे तो कटेंगे। किसके लिए? देश तो एक है और देश एक रखने का काम कांग्रेस ने किया है। इसके लिए इंदिरा गांधी जी ने अपनी जान दी, इसके लिए राजीव गांधी जी ने अपनी जान दी, और देश एक रहने के लिए महात्मा गांधी जी के छाती में गोलियां मारे गए। ये सब कांग्रेस ने सहन किया। तुम्हारे पास कौन करे भाई? ना देश के एकता को लिए लड़े, ना देश के आजादी के लिए लड़े, ना देश गरीबों के भलाई के लिए आपने नहीं लड़ा। रिजर्वेशन का तो मामला हमने कॉन्स्टिट्यूशन में लाया। जवाहरलाल नेहरू जी, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, इन्होंने रिजर्वेशन के लिए मान्यता दी और वो हो गया। अब उसको छेड़ रहे। बाबा साहब ये करना चाहते थे, नेहरू ये बोले, सुभाष चंद्र ये बोले, वल्लभ भाई पटेल वो बोले। अरे जो वो जिंदा थे उस वक्त तो आप तो संविधान चलाए सो लोग हैं, तिरंगा झंडा तुम नहीं लगाते थे अपने ऑफिस के ऊपर, अशोक चक्र को नहीं मानते थे, मनु के आधार के ऊपर संविधान बनना ये तुम्हारा कहना था, अब आपको संविधान की याद आई। तो ऐसे जो बातें करके लोगों को जो गुमराह कर रहे हैं, बांट रहे हैं, ये अच्छा नहीं। हम तो देश को सुरक्षित रखना चाहते हैं, देश को एक रखना चाहते हैं, इसके लिए कोई भी कुर्बानी देने को हम तैयार हैं। और, और एक दिलचस्प चीज, मोदी जी के दो दोस्त हैं, ऐसे तो 10-20 दोस्त हैं, क्योंकि जब मैं आंकड़े पढ़ रहा था कि इस देश में 5% लोगों के पास 62% सम-, सिंपत्ति, सॉरी, संपत्ति इस देश का उनके पास है, और 50% लोगों के पास सिर्फ 3% संपत्ति है। मोदी साहब ये डिस्पैरिटी कम करने के बजाय उन्होंने अपने दोस्तों को बढ़ावा दे रहे हैं, पब्लिक सेक्टर बेच रहे हैं, एयरपोर्ट बेच रहे हैं, पोर्ट बेच रहे हैं, यहां तक कि उन्होंने जो पोर्ट दिया है अदानी को, वहां पर ज्यादा ये ड्रग्स का सप्लाई हो रहा है, इंपोर्ट कर रहे हैं और पकड़ा गया है। देखो, अक्टूबर में 400 केजी कोकेन ये पकड़ा गया, फरवरी में 4000 केजी चरस पकड़ा गया, गांजा कितने हैं और इतना इंपोर्ट कर रहे हैं वहां से इलीगल थिंग्स वो आ रहे हैं, पूना शहर को बर्बाद कर रहे हैं, बेंगलोर को बर्बाद कर रहे हैं, पंजाब को बर्बाद कर रहे हैं, हरियाणा में भी ये उठा है। हर जगह इनके वजह से ऐसे प्राइवेट एजेंसीज को सरकारी पोर्ट देकर, एयरपोर्ट देकर अपना शिष्यों को आगे बढ़ा रहे हैं। तो इसीलिए हमको टीका करने के बजाय पहले अपनी बा-, अपने आप को आईना, उनकी सूरत आईने में देखना चाहिए, कहाँ तक वो कामयाब हो गए वो, और उसके साथ जो हमको तेलंगाना में ये हुआ, और कर्नाटक में वो हुआ, हिमाचल में ये हुआ, बोलने के बाद बजाय अपनी गारंटी कई बार बोले उन्होंने, आप सुने भी है, ये मोदी की गारंटी है बोलते थे बहुत से चीजों को। वो गारंटियां किधर गए मुझे मालूम नहीं है, लेकिन हम जो गारंटी दे रहे वो परफेक्ट देंगे। उसमें जैसा नरेगा स्कीम लागू किए, फूड सिक्योरिटी का, हेल्थ मिशन का, एजुकेशन का, वैसा ही सेंट्रल में जो कहे स्टेट में भी हम जो कह रहे हैं, अब पांच गारंटी जो बोले हैं पंचसूत्री, वो जरूर हम करेंगे। और इसीलिए मैं अपील करता हूं आपके माध्यम से हमारे महाराष्ट्र की जनता को, ये महाविकास आघाड़ी को वो मदद करें, अच्छी गवर्नमेंट लाने के लिए वो अपना पूरा सपोर्ट करें, ताकि एक अच्छी गवर्नमेंट यहाँ पर आएगी, वेल गवर्न स्टेट बनेगा। और महाराष्ट्र पहले से भी हमेशा आर्थिक दृष्टि से नंबर वन रहता है और जो भी इन्वेस्टमेंट है कैपिटलिस्ट, आउटसाइड कैपिटलिस्ट, ये अट्रैक्ट करता है महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र हो, पूना हो, बाकी के कितने भी यहाँ के मशहूर इंडस्ट्रियल एरियाज है वहाँ पर आने का। तो इसलिए मैं और एक बार बोलूँगा कि हमारे गारंटीज, हमारा काम जनता के सामने हम रखे हैं, वो जनता सपोर्ट करेंगी। यही मैं कहने आया था। इतना देर हुआ आप सुने, इसलिए आप सबको मैं धन्यवाद देता हूँ। नमस्कार।
Thank you sir. अब मीडिया के साथियों के बीच से कोई सवाल करना चाहें तो हाथ उठाएं। Ladies first. Ladies are into their mobiles. Would you like to ask some questions? कोई सवाल करना चाहेंगे? ओके
इसमें क्यों फर्क कर रहे हैं आप?
Sir,
ladies first, gents first, सब बराबर है।
sir, आता जी तुम्ही जी पंचसूत्री दिलेली आहे की आता हां पंचसूत्री जी तुम्ही दिलेली आहे त्याच्यामध्ये प- आता जे आरोप प्रत्यारोप असे होत आहेत की ह्यांनी पैसे कुठून आणले?
हाँ हाँ हाँ, है नहीं?
आता म्हणजे, अ, हे- मा अजित प हां आणि आता तुम्ही त्यांनी पंधराशे दिले आता तुम्ही डबल देता तीन हजार रुपये.
कुठून आणणार म्हणता? अरे हं. होय.
मग ह्याचं सगळं नियोजन म्हणजे एकीकडे तुम्ही आरोप करताय की त्यांनी तिजोरी खाली केली तुम्ही आता डबल पैसे देताय परत त्यांनी एस टीमध्ये पन्नास टक्के सूट दिली तुम्ही तर मोफत देताय. मग नेमकं S T S T bus.
कसं? कोणतं? मोफत? हा हा ते आहे की कर्नाटकात तसं? हा.
नाही नाही कर्नाटकात आहे पण तुम्ही इथं मोफत देताय इथं पन्नास टक्के आहे. मग ह्याचं आर्थिक नियोजन तुमच्या डोक्यात कसं आहे?
सांगा सांगा. असं. बघा तुम्ही आम्हाला राज्य द्या आम्ही तुम्हाला बजेट देतो. आणि बजेट बघून आम्ही काम करतो. हे खोके वगैरे चालत नाही. डोकं पाहिजे याला चालवायला सरकार. ते डोकं आमच्याकडे आहे खोके त्यांच्याकडे आहे. आणि त्यासाठी तुम्ही बघा आम्ही यशस्वी करून कर्नाटक दाखवलंय आम्ही यशस्वी करून तेलंगणा दाखवलंय यशस्वी करून हिमाचलला दाखवलं. एक दोन काहीतरी हिमाचलमध्ये कमी असेल पण ते सुद्धा आम्ही डेफिनेटली पाच वर्षाच्या आत काही उरलं तर डेफिनेटली आम्ही करू.
सर अ, सर आपने अभी बोला कि अम, अम, हमने हिमाचल में करके दिखाया, कर्नाटक में करके दिया, तेलंगाना में करके दिया, लेकिन आज ही बीजेपी के जो अ, हिमाचल प्रदेश के जो फॉर्मर डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है जयराम अ, ठाकुर थे, उसके बाद अ, तेलंगाना से भी डी के अरुणा आई थी और अश्वत्थ नारायण है- जो है अ, कर्नाटका से, तो उन्होंने ऐसे एलिगेशन किया है कि वहाँ पे कोई भी जो अ, आपकी जो गारंटीज थी वो फुलफिल नहीं हुई है।
हाँ बोला.
और वो, अ, अ, ठाकुर ने तो वहाँ पे कुछ वीडियोस भी दिखाए कि ड्यूरिंग पोल कैंपेन जो अ, वायदे किए गए थे और उसके बाद की जो सिचुएशन है, तो आज उन्होंने कहा कि situation in Himachal Pradesh is very bad economically, तो आप उसको कैसे ये करोगे? और उन्होंने ये भी आगाह किया है महाराष्ट्र को कि अ, ये जो झांसे है इनके झांसे में मत आओ, अ, ये जो करते हैं वो होता नहीं है।
ये आपका कहना जो कर सकते हैं वही बोल रहे हैं हम। पहले नरेगा सेंट्रल में जब किए थे हम, सभी लोग मजाक उड़ाए, सभी लोग बोले क्या नरेगा, ये तो गरीबों को बांट रहे सब। उसके बाद हमने फूड सिक्योरिटी एक्ट लागू किया, उस वक्त भी हमको ऐसा बोले ये तो दिवाला उड़ जाएगा। मनमोहन सिंह जी जब किसानों का ऋण माफ करने का बात किया और 72,000 करोड़ उन्होंने जब रिलीज किया तब लोग भी यही बात बोले, लेकिन सरकार चली, अच्छी चली। और ये जो तेलंगाना की भी सरकार चल रही है, हम दे रहे हैं। अब अरुणा कौन है? कांग्रेस से बीजेपी से गए। और कौन बोले आप नाम? अश्वत्थ, वो भी बीजेपी वाले हैं। तो और एक बोले ना नाम ठाकुर। अगर लोग बोले हो सकता है एक को एक महीना किसी को नहीं मिला होगा किसी वजह से, या तो गलती से, या फॉर्म नहीं भरने से, या फॉर्म भरे तो भी, लेकिन जनता चुप नहीं बैठती। इतने आप, हम फ्री बस, फ्री इलेक्ट्रिसिटी 200 यूनिट, युवाओं को स्टाइपेंड देने का हमने तो बजट के साथ महाराष्ट्र में भी बताया मैं और दिल्ली में बताया। उसके अलावा मैं दिल्ली में अपने चीफ मिनिस्टरों को बुला के प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाया, उस वक्त कोई नहीं पूछा। चलिए
Sir, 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 uh, sir,
ह्या कोण्यातून जरा येऊ द्या की सगळं इकडं चाललंय।
sir, Kar- Karnataka, Karnataka uh, Chief Minister Siddaramaiah, he made allegation that 50 crore each uh, funds have been, uh, they are, BJP is trying to give to some of the MLAs in Karnataka to break the government over there. Do you see that same ploy which was deployed here in Maharashtra being implemented in other state where Congress is in rule?
देखो, मैं ये बोलूंगा, जो सुना हूं और जो मुझे इंफॉर्मेशन मिला है उसकी मैं बात करता हूं। अब महाराष्ट्र में आपने किया, आप ही ने बोला, हे न्यूज तर आमच्याकडं नव्हतं। काय पन्नास खोके सगळ्यांना ठोके काय, हा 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 एकदम ओके, हे आम्ही म्हणलं नाही, तुम्हीच म्हणला, इथूनच आला न्यूज। आणि ते खरंही झालं, ठरलं की तू इतके लोक जे गेले पळून इकडून तिकडं, तिकडून इकडं, हा धडपडीमध्ये काही मेले, कोणाला तिकीट मिळणार मिळालं नाही, ते झालं, ते केलं तुम्हीच आणि आम्हाला म्हणता एक। आणि आता महारा कर्नाटक गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश ये कर रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं, पहले जो के गिराए वो सब बंबई में आके रहे थे, आपको मालूम होगा। तो उस आधार पे वो बोल रहे हैं कि ये लोग कभी भी किसी वक्त किसको भी गिराने का काम करते हैं। और उसके उदाहरण मैं देता हूं, कर्नाटक में उन्होंने गिराया, महाराष्ट्र में अब गिरी, मध्य प्रदेश में उन्होंने गिराया, मणिपुर में उन्होंने गिराया, गोवा में उन्होंने गिराया। कितने उदाहरण दूं? इसीलिए ये झूठों के सरदार है, ज्यादा उनको डिफेंड करने मत जाओ। मैं आपको बोल रहा हूं, ये सिद्धरामैया जो बोला सच है।
Good evening sir, Shweta from Times Now. Kharge साहब, एक सवाल आपसे है। आप क्योंकि पीएम की बात कर रहे थे तो उनकी भी सभा थी और अ, छत्रपति संभाजी नगर में उन्होंने अ, ये बयान दिया है कि some people, yes, Prime Minister sir, so he has said that some people see their messiah in the killers of Sambhaji Maharaj.
हाँ,
How do you see his statement, sir? Because there are several rallies which are going on. It's not just from MVA, from Mahayuti also, sir. How do you react to this statement?
देखिए, इसके बारे में वो बोल सकते हैं क्योंकि मैं वो नहीं सुना उनका बयान, और उसके लिए मैं डेफिनेटली अपने लोगों से फीडबैक दे के आपको बोलूँगा।
खड़गे साहब, एक और सवाल है, हम झारखंड की भी बात कर रहे हैं, दो इंपॉर्टेंट स्टेट है, it's Maharashtra and it's Jharkhand also. So in Jharkhand Congress leader Ahmad Mir has said that अगर हमारी सरकार आती है तो हम गैस सिलेंडर साढ़े चार सौ रुपये सबको देंगे, जिसमें इन्फिल्ट्रेटर्स भी होंगे, घुसपैठियों को भी साढ़े चार सौ रुपये का गैस सिलेंडर मिलेगा। सर, इस स्टेटमेंट को आप कैसे देखते हैं? जो
देखिए, मोड़ तोड़ के अगर कोई बोलते हैं तो सच नहीं। जो हमारे पास अप्रूव होता है मैनिफेस्टो, वही मैनिफेस्टो सच। उसके लिए हमने हर मैनिफेस्टो बनाने के लिए हमारे बाबा को हमने चेयरमैन बनाया उसका, और वो बजट देखकर लास्ट ईयर बजट क्या था, इस वक्त कितना है और आगे आने वाले दिन में कितना बढ़ेगा, इस अंदाज से हम ये काम करते हैं। ऐसे अंधेरी में नहीं ढूंढते हम बजट, आंखें खोल के ऐसे लोग एक ही टीम हमने बनाई, पांच लोग ये है, ऐसे बैठकर यहाँ का तीन साल चार साल का बजट देखते हैं, उसमें कितना वो फुलफिल किए, इस बार उसका कितना इनकम आने वाला है, ये देखने के बाद ही हम करते हैं। जो हमारे मैनिफेस्टो में है वो सच है, जो मैं बोल रहा हूँ वो ठीक है।
अ, सर, अभी, अ, जब से कैंडिडेट लिस्ट आने से पहले से हमने देखा कि महाराष्ट्र में, अ, जो ये है, अ, अलायंस के दो पार्टनर शिवसेना और कांग्रेस के बीच हमने ओपनली जो क्लैशेस देखे और अभी भी एक कोल्ड डिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ऐसे बहुत शिवसेना लीडर्स भी बोल रहे हैं, तो अभी भी वो है क्या? और अभी, अ,
नहीं, नहीं, आप स्पष्ट पूछो ना कौन क्या बोले, मुझसे आप क्या चाहते हैं?
Yes, so, uh, yes, uh, I am Prajakta Joshi from Indie Journal. Uh, so, uh, यही है कि अभी ये क्लैशेस जो थे दिखाई दे रहे थे वो अभी रिजॉल्व हो गए हैं क्या, और आगे जाके, अ, उसमें इशू आएगा क्या?
अरे सब ठीक है, आप चिंता मत करो, अच्छा लिखो हमारे बारे में बस।
हा अशोक चव्हाण, अ, जे आता भाजपचे खासदार आहेत, मगाशी तुम्ही काही लोकांचं <laughs>
अशोक चव्हाण, अच्छा अच्छा,
अशोक चव्हाण नांदेडचे,
मी म्हणलो तुम्हीच अशोक चव्हाण असं इंट्रोड्यूस करून घेऊ लागा.
मी, अ, मी, अ, अ, मंदार गोंजारी, एबीपी न्यूज, एबीपी माझा. तो अशोक चव्हाण असं म्हणतायत की त्यांच्या मुलीच्या पराभवासाठी काँग्रेसचे नेते तिथे खूप येऊन बसलेले आहेत, खूप प्रयत्न करतायत म्हणून नांदेडमध्ये.
आम्ही अगोदरपासून तिथंच बसलो होतो ना, चव्हाण होते त्यावेळी बसलो होतो, चव्हाण तिकडे गेले त्यावेळी आम्ही तिथंच होतो, आजही तिथंच आहोत.
अच्छा, अच्छा.
हे आहे देशातील नंबर वन न्यूज नेटवर्क आणि आपण पाहत आहात TV9 Marathi. काळजी तुमची, हित महाराष्ट्राचं.